Dhoni finishes off in style. A magnificent strike into the.
Bharat के पूर्व क्रिकेटर sunil gavaskar ने इस साल की शुरुआत में टेस्ट कप्तानी छोड़ने के बाद ज्यादा समर्थन नहीं मिलने के बारे में virat kohli के हालिया खुलासे पर अपनी राय दी है। sunil gavaskar ने कहा, मुझे नहीं पता कि इन सभी खिलाड़ियों के साथ ड्रेसिंग रूम के अंदर क्या स्थिति थी। आदर्श रूप से यदि उसने संपर्क करने वाले एक व्यक्ति का नाम लिया है तो शायद संपर्क में नहीं आने वाले अन्य व्यक्तियों का भी नाम लिया जाना चाहिए था। यह सोचने के बजाय कि हर कोई उसके संपर्क में नहीं आया, यह सोचने के बजाय संबंधित सभी के लिए थोड़ा सा उचित होता। gavaskar ने आगे कहा कि कोहली क्या संदेश चाहते थे? उन्होंने सवाल किया, प्रोत्साहन, लेकिन फिर वो कप्तानी के साथ किया जाता है, तो उसे प्रोत्साहन की आवश्यकता क्यों होगी? वो अध्याय कप्तान पहले ही बंद हो चुका है। अब आप केवल एक क्रिकेटर के रूप में खेल रहे हैं। वो भूमिका, क्योंकि जब आप कप्तान होते हैं तो आप अपने साथियों के बारे में सोचते हैं और चिंता करते हैं। एक बार कप्तानी खत्म हो जाने के बाद अपने खेल पर ध्यान केंद्रित करने का समय आ गया है। क्या हमेशा की तरह sunil gavaskar बकवास कर रहे हैं? हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।